नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं Electronics Verma. तो दोस्तों, आपने देखा होगा कि आपको जो है इस तरीके से ऑनलाइन बहुत सारे जो है मॉड्यूल कार्ड मिलते होंगे, जिसके अंदर amplifier इनबिल्ड मिलता है, यानी कि amplifier के अंदर पहले से ही होता है। यहाँ पर भी देखिए, इसमें amplifier पहले से ही लगा हुआ है, यहाँ भी इसके अंदर amplifier पहले से ही है। TG113 में भी amplifier पहले से ही मिलता है। ये वाला मॉड्यूल कार्ड जो मिलता है हमें, इसके अंदर भी यहाँ पर amplifier पहले से ही है, यानी कि इसके अंदर amplifier तो है, लेकिन हमें जैसा साउंड चाहिए वैसा इसके अंदर नहीं मिल पाता। हम चाहते हैं कि इसके अंदर हम बड़े speaker चलाएं। तो बड़े speaker चलाने के लिए आपको क्या करना होगा, यहाँ पर आपको लेना होगा एक amplifier अलग से, यानी कि bluetooth kit हम ये वाली यूज करेंगे, amplifier ये यूज करेंगे, क्योंकि ये जो amplifier होता है इसके अंदर कोई भी यूएसबी, कोई भी bluetooth नहीं होता, ये वे बस खाली सिंगल एक amplifier होता है। तो हम इसका पहले साउंड सुनते हैं कि जो इसका साउंड है हमें वो सुनने के लिए, देखने के लिए और सुनने के लिए इसका कैसा मिलता है। तो यहाँ पर हम इसकी सिंपली यहाँ पर जो है इसकी पावर लगा देते हैं। तो पावर लगाने के बाद यहाँ पर जो है इसको हमें ऑन करना होगा। तो ये देखिए ये ऑन हो गया और इसके अंदर लगा देते हैं हम यहाँ पर मेमोरी कार्ड, ये हमारा यूएसबी लग गया। और यहाँ पर ये हमारे पास speaker है, तो मैं इसको कनेक्ट करता हूँ। तो, तो देखिए ये इसका साउंड है। अब देखिए जो इसका साउंड आ रहा है यहाँ पर आपको माइक में भी पूरी तरीके से नहीं सुनाई दे रहा होगा जितना इसका साउंड है। अब हमें यहाँ पर करना क्या होगा, तो देखिए यहाँ पर अब हम क्या करते हैं, ये लेते हैं एक amplifier, ये हमारा amplifier हो गया। और देखिए धूप आ रही है तेज़ थोड़ी, उसके कारण आपको थोड़ी वीडियो में क्लियरिटी कम मिलेगी, तो उसके लिए दोस्तों सॉरी, लेकिन मैं फिर भी चाहूँगा कि आपको बारीक से बारीक चीज़ दिखा सकूँ। तो यहाँ पर देखिए पहले हम यहाँ पर क्या करते हैं, इस Module के अंदर speaker को कनेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने speaker बड़े ले लिए, तो हम यही चाहते हैं कि इस Module से हम बड़े speaker को चला सकें। तो ये हमने एक speaker कनेक्ट कर दिया। तो speaker हमने यहाँ पर सवा पाँच इंची का लिया है और एक speaker हमने और ले लिया, यानी कि दो speaker हमने यहाँ पर कनेक्ट करेंगे इस वाले Module से चलाने के लिए। यानी कि अब हम इस वाले Module का जो amplifier है उसको यूज नहीं करेंगे, हम सिर्फ वहाँ से इनपुट लेंगे अपने amplifier को इनपुट देने के लिए ऑडियो को बस। तो ये देखिए यहाँ पर हमने speaker के कनेक्शन कर दिए। अब यहाँ पर जो ऑडियो इनपुट है, यहाँ पर देखिए ये लेफ्ट है, ये राइट है, तो यहाँ पर हम लगा देंगे एक कनेक्टर। तो ये हमने कनेक्टर लगा दिया। अब देखिए यहाँ पर मैं आपको बताऊं, देखिए ये वाला जो हमारा TG113 है, इसमें यहाँ पर एक आईसी लगा हुआ है, यानी कि ये मोनो है। मोनो है तो यहाँ पर एक ही speaker चलेगा और यहाँ पर हमें दो speaker चलाने हैं। और यहाँ पर आपने बहुत से Module में देखा होगा, यहाँ पर देखिए दो speaker के वायर हैं, यहाँ पर दो आईसी लगी हुई है, यानी कि ये स्टूडियो के अंदर है। तो हमारे पास यहाँ मोनो है, तो मैं मोनो आपको चला के दिखा देता हूँ, आप स्टूडियो के भी वैसे ही कनेक्शन कर सकते हैं।
अब देखिए यहाँ पर हमारे पास तीन वायर है, लेफ्ट, राइट और ग्राउंड, जो हमारी इनपुट है amplifier की। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, पीएफ को कनेक्ट करेंगे। ये देखिए, तो पीएफ हम ग्राउंड में नहीं करेंगे, लेफ्ट और राइट में एक एक पीएफ को कनेक्ट कर लेंगे। तो मैं यहाँ सोल्डिंग सही से कर लेता हूँ इसमें। तो ये देखिए एक पीएफ को मैंने यहाँ कनेक्ट कर लिया इस वायर पे, सीरीज में करना है हमें, और एक पीएफ को मैं यहाँ कर लेता हूँ, एक पीएफ को यहाँ लगा लेता हूँ। अब देखिए ये मैंने दो पीएफ को यहाँ कनेक्ट कर लिया है। अब देखिए अगर आपके पास जो है स्टूडियो सर्किट है तो आप ये पीएफ को अलग अलग यूज कर सकते हो, और यहाँ पर मेरे पास टी जी एक सौ तेरह मोनो में है तो मैं इन दोनों को यहाँ पर पीएफ को कनेक्ट कर दूंगा। ये मैंने दोनों को एक साथ शॉर्ट कर दिया। अब यहाँ पर देखिए ये लेफ्ट ऑडियो राइट ऑडियो हो गई, और जो ये ग्राउंड है ये हमारा कॉमन अलग हो गया। अब मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, बारह वोल्ट की सप्लाई दे देता हूँ इस बोर्ड को, क्योंकि इस बोर्ड को सप्लाई भी चाहिए। तो सप्लाई हम बारह वोल्ट की लगा देते हैं। ये देखिए मेरे पास सप्लाई है ये बारह वोल्ट की, इसको हम बारह वोल्ट की सप्लाई भी दे देते हैं। तो ये मैंने बारह वोल्ट की इसको सप्लाई भी लगा दिया, ये हमारा सप्लाई हो गया। और सप्लाई का मैं वायर लगा देता हूँ। तो ये मैंने सप्लाई की वायर लगा दी, हमारे इस amplifier में पावर आ गई। अब हम चेक कैसे करेंगे, ये देखिए हमारे speaker के अंदर ऑडियो यहाँ चालू हो गई। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर ये चीज़ करके रख लेना है। अब देखिए यहाँ पर तो मैंने इतना कंप्लीट कर लिया। अब यहाँ पर इस मॉड्यूल को हम करते हैं चालू। तो यहाँ पर हम सबसे पहले इसमें लगाएंगे बैटरी, क्योंकि ये मॉड्यूल तो हमारे पाँच वोल्ट का है। तो हम यहाँ पर सबसे पहले बैटरी को कनेक्ट करना होगा। बैटरी को कनेक्ट करने के बाद अब हम यहाँ पर जो है मेमोरी कार्ड चेंज कर देते हैं, क्योंकि उसके अंदर सॉन्ग है तो कॉपीराइट का इशू आ सकता है। तो यहाँ पर हम यूट्यूब के ही सॉन्ग का यूज करेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमने लगा दिया। अब यहाँ पर हम इसे ऑन कर लेते हैं। तो ये हमारी जो ऑन हो गई। और एक बार हम ये वाला speaker लगा के देख लेंगे कि इसके अंदर जो साउंड है वो आया या नहीं आया। तो ये देखिए, और इसको मैं कर देता हूँ नेक्स्ट, और इसको अब हम प्लस कर देते हैं जिससे कि साउंड तेज़ हो जाए। तो एक बार और दबा देते हैं। अभी इसमें आवाज़ नहीं आई है speaker के अंदर, तो इससे साउंड कम हो रहा है, इससे तेज़ हो रहा है। तो देखिए इसका ये साउंड है। तो अभी देखा आपने, आपको जो है पूरी तरीके से माइक में भी सुनाई नहीं दे रहा होगा कि इसका जो साउंड आ रहा है। अब मैंने यहाँ पर देखिए पीएफ का यूज क्यों किया है। अब बहुत से भाई के मन में यही होगा पीएफ का यूज किया। देखिए यहाँ पर जो हमारी amplifier आईसी है उस पर हम टच कर करके देखेंगे कि कौन से पे ऑडियो आ रही है। यानी कि इन पे जितनी आठ पिने हैं वहाँ पर हम सो टच करके देखेंगे कि हमें जो यहाँ का जो इस bluetooth kit में सॉन्ग चल रहा है वो कौन सी पिन पे आ रहा है, तो वहीं पर हमें जम्फर करना होगा। तो हम, हमें सबसे पहले यहाँ पर ग्राउंड वायर लगाना होगा amplifier का, जो ऑडियो इनपुट का ग्राउंड वायर है वो कहाँ लगाएंगे, हम यूएसबी पे लगा देते हैं, जो हमारा यूएसबी होता है। क्योंकि देखिए वैसे तो हर किट के अंदर अलग अलग होता है, पर मैं आपको चाहता हूँ सिंपल बताना। तो देखिए यूएसबी है, अगर यूएसबी नहीं है तो चार्जिंग जैक है, चार्जिंग जैक के ऊपर भी ग्राउंडिंग पॉइंट होता है। तो यहाँ पर हम इसको जो है लगा देंगे, ये हमने यहाँ लगा दिया। अब देखिए यहाँ पर हमने यूएसबी पे ग्राउंडिंग पॉइंट को लगा दिया। अब मैं यहाँ पर जो है थोड़ा सा जूम कर देता हूँ जिससे कि आपको एकदम बढ़िया तरीके से दिखाई दे। अब ये मैंने यहाँ पर जूम कर दिया, ये देखिए। अब यहाँ पर ये जो मैंने पीएफ लिया है, अब मैं इसको सारी पिनों पे यहाँ पर टच कर करके देखूंगा किस पे हमें ऑडियो देखने के लिए मिलेगी। तो पहले हम यहाँ चेक करते हैं, तो यहाँ पर कोई भी ऑडियो नहीं आ रही। फिर यहाँ चेक करते हैं, यहाँ भी कोई ऑडियो नहीं है। फिर यहाँ चेक करते हैं, यहाँ भी कोई ऑडियो नहीं है। फिर यहाँ चेक करते हैं, तो यहाँ पर हमें ऑडियो देखने के लिए मिल रही है। तो अब हम क्या करते हैं, यहाँ पर एक देखिए रेजिस्टेंस लगी हुई है पास में, ये हम यहाँ लगाएंगे। ये देखिए हमने यहाँ लगाया रेजिस्टेंस के पास, हमें जो साउंड थोड़ा तेज देखने को मिल रहा है यहाँ पर, ये देखिए। अब जो है मैं इसका गाने को नेक्स्ट कर लेता हूँ और हम जो है सॉन्ग को, आ, उसकी जो आवाज़ है वो भी तेज़ कर लेंगे। तो ये हमने इसको नेक्स्ट कर दिया और यहाँ पर अब मैं इसको एक बार और लगाता हूँ। तो ये तो इसका नॉर्मल साउंड है, यहाँ पर जो आईसी पे आ रहा है हम यहाँ लगाएंगे। तो ये देखिए ये इसका जो साउंड आ रहा है, अब हम यहाँ पर साउंड अभी अभी हम बहुत कम मिल रहा है, तो हम चाहते हैं इसका साउंड हमें और तेज़ मिले। तो यहाँ पर हमें अभी चेक करना है कौन सी पिन पे हमें साउंड जो है वो तेज़ देखने के लिए मिलेगा। ये देखिए यहाँ पर और भी कम है और यहाँ पर देखिए हमें तेज़ मिल रहा है साउंड। तो, तो यहाँ पर देखिए इस वाली पिन पे हमें जो साउंड देखने के लिए मिल रहा है। अब देखिए ये पीएफ मैंने किस लिए लगाए थे, अगर हमारा कोई वायर गलत भी लग जाएगा हमें टच करने के देखने के लिए तो हमारा amplifier ख़राब नहीं होगा और हम ये चेक कर पाएंगे कि हमारा ऑडियो बढ़िया कहाँ मिल रहा है। अब यहाँ पर मैं देखिए जूम को आउट करता हूँ। अब यहाँ पर देखिए मैं speaker को पास कर देता हूँ। अब देखिए जो तेज आवाज़ आई थी वो हमारी इस वाले पीएफ पे आई थी, ये देखिए।
तो यहाँ पर आपने देखा दोस्तों कि हम किसी भी bluetooth kit में से साउंड ले सकते हैं अगर हमें वहाँ से इनपुट चाहिए अपने किसी भी amplifier के लिए। तो दोस्तों मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और बेल के आइकन को ज़रूर दबाना। और दोस्तों मेरे वीडियो से अगर आपको कुछ सीखने को मिला हो तो वीडियो को लाइक करना।